तो कैसे हैं आप लोग?
Welcome to mind your own business subscriber.
और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर चप्पल फेंक के मारो या फिर छर्रे वाली गन, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
हेलो दोस्तों, तो आज के प्रवचन का नाम है रैट ट्रैप और इसको लिखा है सलीमा लेगरलॉफ ने। यार मतलब इस औरत को ज़्यादा चुल मच रही थी इसको लिखने के लिए,
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या।
पढ़ना तो पड़ेगा। तो इस चैप्टर में सलीमा एक यूनिवर्सल मैसेज को कन्वे करती है। वो कहती है कि किसी भी पर्सन की अच्छाइयों को निकाला जा सकता है अगर उसको प्यार से ट्रीट किया जाए तो। इस कथा की स्टार्टिंग होती है रैट ट्रैप मेकर से, जो रैट ट्रैप बना के बाजार में बेचता था। उसका ये बिजनेस इतना अच्छा नहीं चलता था, इसीलिए वो बहुत ज़्यादा गरीब था और उसको अपनी गरीबी को सपोर्ट करने के लिए छोटी मोटी चोरियां करनी पड़ती थी और कभी कभार तो उसको भीख भी मांगना पड़ता था। उसके कपड़े एकदम फटे पुराने थे और उसके गाल एकदम अंदर की तरफ धंस गए थे और उसकी आंखों में भूख की चमक को देखा जा सकता था। उसकी लाइफ बहुत सैड और मोनोटोनस थी।
अब मुझे पता है तुम्हें लग रहा होगा कितनी सैड है यार इसकी जिंदगी, लेकिन ये एक बहुत ही उद्यमी बालक है।
एक दिन ये क्या सोचता है कि ये पूरा वर्ल्ड एक रैट ट्रैप की तरह है, जहाँ पर लोगों का सिर्फ एक ही मकसद है, दूसरे लोगों के लिए चारा सेट करना, और मनी, पैसे, कपड़े, खाना, ये सब एक चारे की तरह है जो लोगों को अट्रैक्ट करता है और जो इससे अट्रैक्ट हो जाता है वो इस चूहेदानी में हमेशा के लिए ट्रैप हो जाता है। एक दिन शाम को रैट ट्रैप मेकर सड़क पर अकेला घूम रहा था, तो वो एक कॉटेज में जाता है। वहाँ पर वो दरवाज़ा खटखटाता है तो वहाँ से एक बूढ़ा आदमी बाहर निकलता है और वो बूढ़ा आदमी बहुत सालों से वहाँ पर अकेला रह रहा था। तो वो उस रैट ट्रैप मेकर को अंदर बुला लेता है। फिर वो रैट ट्रैप मेकर को दलिया देता है और उसको रात को वहीं रुकने के लिए कहता है। तो रैट ट्रैप मेकर रात को वहीं पर रुकता है। फिर वो उस बूढ़े अंकल के साथ एक गेम भी खेलता है। उस गेम का नाम था जॉलिस। तो गेम खेलने के बाद वो बूढ़ा आदमी अपने पैसे चेक करता है। वो सामने की दीवार पर टंगे एक लेदर बैग को उतारता है और उसमें से तीन नोट्स को निकालता है जो कि दस-दस क्रोनर्स के होते हैं। वो नोट बहुत ज़्यादा मुड़े होते हैं, तो फिर वो नोट को बैग में डालकर वापस वहीं लटका देता है। तो रैट ट्रैप मेकर उसको देख लेता है।
The next day.
वो दोनों साथ में घर से निकलते हैं, लेकिन थोड़ी दूर जाने के बाद rat trap maker U turn ले लेता है और वो कॉटेज की तरफ वापस आता है। फिर वो वहाँ झोपड़ी में खिड़की का शीशा तोड़ के अंदर घुस जाता है। फिर वो उस बैग में से तीन दस-दस क्रोनर्स के नोट निकाल के बैग वहीं पर छोड़कर चला जाता है। अब वो सड़क पर अकेला घूम रहा था और उसको अपनी स्किल पे बहुत ज़्यादा प्राइड फील होता है, लेकिन बाद में वो अपना रास्ता बदल लेता है। वो सड़क से जंगल की तरफ चले जाता है ताकि कोई उसको पहचान ना ले। फिर जैसे ही रात होने लगती है वो अपना रास्ता भूल जाता है। वो एक बड़े से जंगल में अकेला फंस गया था। वो जंगल उसके लिए एक बड़ा सा रैट ट्रैप बन चुका था, जिसमें वो उस बुढ़े अंकल के पैसे लेके फंस चुका था।
अब वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और वो बहुत ज़्यादा थक भी जाता है क्योंकि उसने कुछ खाया भी नहीं था। तो वो उस जंगल में एक पेड़ के पास गिर जाता है, लेकिन थोड़ी देर बाद उसको लोहे पीटने की आवाज़ आती है। फिर जैसे ही वो वहाँ जाता है वो देखता है कि ये तो बहुत ही बड़ी आयरन मिल है जिसका नाम था रैम्सजो आयरन वर्क, और वहाँ पे मास्टर आयरन स्मिथ और उसके कुछ हेल्पर बैठे हुए थे भट्टी के पास। तो जैसे ही rattrap मेकर वहाँ जाता है वो उनसे पूछता है कि क्या आज रात मैं यहाँ पे रुक सकता हूँ? तो इस पर वो उसको हाँ कर देते हैं, क्योंकि अक्सर वहाँ पे कुछ गरीब लोग आया करते थे और वो रुकते थे ताकि वो अपने आप को सर्दी से बचा सके। लेकिन जो मिल का ओनर था वो वहाँ पे निरीक्षण के लिए आता है। मिल ओनर की नज़र पड़ती है rattrap मेकर पे और वो उसे अपना कोई पुराना साथी समझ बैठता है और उसे उसकी कंडीशन पे अफसोस होता है कि वो दोनों एक साथ एक ही रेजिमेंट में थे, लेकिन उसके रेजिमेंट छोड़ने के बाद उसके दोस्त की ये हालत हो गई है। तो मिल का ओनर उसको बुलाता है अपने घर पे क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए, लेकिन rattrap मेकर कहता है वो नहीं चाहता कि वो किसी मुसीबत में पड़े, क्योंकि उसने आज तक मिल के ओनर को नहीं देखा था। थोड़ी देर बाद वहाँ पर एक लड़की आती है जिसका नाम एडला होता है, एडला विलियमसन। वो मिल ओनर की बेटी होती है। एडला एक बहुत ही दयालु लड़की होती है। वो जैसे ही rattrap मेकर के पास आती है वो उसको बोलती है कि आप हमारे साथ चलो क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए। तो rattrap मेकर इस पे हाँ कर देता है। लड़की ने बोला तो हाँ कर दिया, अभी इतनी देर से वो बुढ़ा बुला रहा था तब तो, तो चल नहीं रहा था। तो वो उनके साथ घर चले जाता है। अगले दिन क्रिसमस होता है तो वहाँ के नौकर rattrap मेकर को नहलाते धुलाते, शेव करते, उसकी हेयर कट करते और उसको अच्छे कपड़े पहनाते हैं। फिर जब मिल ओनर उसको देखता है तो उसको पता लगता है कि ये तो उसका दोस्त था ही नहीं, और वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। फिर rattrap मेकर भी समझ जाता है कि उसकी चोरी पकड़ी गई। तो rattrap मेकर बोलता है मेरा तो कोई ऐसा इंटेंशन था ही नहीं, वो तो तुम्हारी बेटी ने मुझे बुलाया था इसलिए मैं आ गया। और वो अभी के अभी तैयार है इन कपड़ों को उतार के और अपने पुराने वाले कपड़े वापस पहनने के लिए। तो इस पे मिल ओनर हड्डी दा जल्लाद बन जाता है। उसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। उसका तो ऐसा मन करता है कि सिक्योरिटी को बुला के इसको धक्के मार के बाहर करवा दे, लेकिन वो सोचता है कि चलो इसको ऐसे ही जाने देता हूँ। तो मिल ओनर rattrap मेकर से बोलता है दफा हो जाओ। लेकिन फिर वहां पे एडला आ जाती है तो वो अपने डैड को इंसिस्ट करती है कि आप आज इनको यहीं रुकने दीजिए क्योंकि ये बहुत पुअर है, इसीलिए इनका कोई भी इस तरह से वेलकम नहीं करता है, और मैं चाहती हूँ कि ये एक दिन हमारे साथ सुकून की ज़िंदगी जी सके। तो एडला उस दिन rattrap मेकर को वहीं रुकने के लिए कहती है। Rattrap मेकर क्रिसमस के दिन वहीं रुकता है।
The next
एडला और मिल ओनर चर्च जाते हैं और वहाँ पर कुछ स्क्रिप्चर्स सुनते हैं। तो जैसे ही वो बाहर निकलते हैं उन्हें पता लगता है कि rattrap मेकर एक चोर है। तो इस पे एडला को बहुत ज़्यादा दुख होता है और वो वहीं पे बैठ जाती है। तो फिर उसके डैड कहते हैं कि rattrap मेकर ही चोर है, हमें जल्दी जाके उसको पकड़ना चाहिए। फिर एडला और उसके डैड जल्दी घर जाके सिक्योरिटी गार्ड से पूछते हैं कि वो आदमी कहाँ गया, कि वो तो इस पे सिक्योरिटी गार्ड कहता है वो आदमी तो चला गया। इस पे मिलियनर कहता है तुम्हें पता है वो एक चोर है। तो गार्ड रिप्लाई करता है लेकिन वो अपने साथ तो कुछ भी नहीं लेके गया, बल्कि वो एडला के लिए एक गिफ्ट छोड़ के गया है। तो जैसे ही एडला वो गिफ्ट खोलती है वो बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो जाती है। उस गिफ्ट में एक लेटर, तीन दस दस क्रोनर्स के नोट और एक छोटी सी चूहेदानी थी, प्लस उसमें एक लेटर भी था। उस लेटर में rattrap मेकर ने सबसे पहले एडला को थैंक यू कहा था इतनी अच्छी हॉस्पिटैलिटी के लिए, और उसमें rattrap मेकर ने कहा कि वो नहीं चाहता कि क्रिसमस जैसे अच्छे दिन पे वो एक चोर के साथ रहे, इसलिए वो वहाँ से चला गया। उसने चूहेदानी में तीन दस दस क्रोनर्स के नोट भी रखे थे। वो चाहता था कि एडला वापस उस बुढ़े अंकल को लौटा दे। वो बताता है कि कैसे उसने वहाँ से चोरी की थी। फिर वो आगे लिखता है कि वो चूहेदानी एक चूहे की तरफ से एडला के लिए क्रिसमस गिफ्ट जो उसमें पकड़ा जाता अगर उसको कैप्टन की तरह ऊपर नहीं उठाया जाता। तो बस यार आज के लिए इतना ही। अगर तुम मेरे चैनल पर नए हो तो
चैनल को सब्सक्राइब घंटा घंटी कर दो और तो इंस्टाग्राम पे आके हमको
ज्वाइन कर लो।
तुम लोग मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट भी कर सकते हो सुपर चैट या सुपर थैंक्स के थ्रू। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।
फेमस हो जाऊंगा
तू देख लेना,
गाने बनाऊंगा
तू देख लेना,
ट्रेंडिंग में जाऊंगा
तू देख लेना, देख लेना।
सुनो मेरी प्लीज, जिंदगी गई मेरी पूरी तरह की, बुरे वक्त में अपना नाम ले, नाम ले, बुरे वक्त में अपना नाम ले, नाम ले।